नमस्कार दोस्तो आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं मेरा नाम है रविंदर दोस्तो आज कुड़ों बात करेंगे कि एटल की 4G SIM card को 5G में convert कैसे किया जाए दोस्तो यदि आप एक retailer है या आप एक गिरहाक है और दोस्तो आप सभी के पास एटल का 4G SIM card है और आप चाहते हैं कि हमारी 4G SIM card 5G में convert हो जाए तो आज कुड़ों मैं आपको बताने वाला हूँ 4G से related information और 5G से related information तो वीडियो को start करने से पहले वीडियो को like जरूर कीजेगा और मेरे दुआरा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी है comment section में comment करके जरूर बताएगा तो दोस्तों जैसे कि आप सभी को बताए कि market में दो चार दिनों के अंदर अलाउसमेंट क्या जा सकता है सभी कंपनियों का 5G इस तारिक से launch होगा अब दोस्तों जैसे 5G launch होगा तो सभी कि यहाँ पर कान खड़े हो जाएंगी कि भाई 5G SIM card कैसे मिलेगी तो दोस्तों मैं आपको लेकर चलता हूँ कुछ साल पीछे जिस दोरान market के अंदर यानि Voda phone का और ATL का यहाँ पर 3G internet चलता था और यहाँ पर दोस्तों market के अंदर 4G आने से पहले market के अंदर activation और MNP दोस्तों यहाँ पर 4G होने स्टार्ट हो गई थी और यहाँ पर market के लिए 4G SIM card पहले से दे दी गई थी और यहाँ पर ATL ने भी पहले से ही यानि 3G के टाइम पर ही 4G SIM card आनी स्टार्ट हो चुकी थी अब दोस्तों बात करते हैं आ जाते हैं वापिस इसी दोरा इसी टाइम पर तो दोस्तों market के अंदर सभी को पताए कि वह 5G आने वाला है लेकिन market के अंदर अभी तक 5G SIM card का ना कोई photo है ना कोई detail है ना ही कोई information दी गई है कि वह 5G SIM card ऐसा होगा बस खाली यहां पर बताए गया कि अटल की तरब से कुछ नई SIM card आएंगी लेकिन उनका rapper change है SIM खाली यही होगी तो दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि दरसल 5G SIM card की सच्चाई क्या है यहां पर market के अंदर यदि 5G announcement होने वाला है तो 5G SIM card market के अंदर अभी तक क्यों नहीं आई है तो इसकी सच्चाई यह है कि जो भी गिराक के पास एटल का 4G SIM card हो या जियो का 4G SIM card हो या वी आई का 4G SIM card हो तो दोस्तों यहां पर 5G SIM card है नहीं आएंगी जो SIM थी बस वो ही उनके उपर ही 5G internet चलने लगा बस खाली यहां पर device को बदला जागी यह कहिए कि जो आपके पास mobile phone है खाली उसको ही change किया जाएगा और जो यहां पर 4G SIM card market के अंदर पहले से उपलवध है उनी में ही आपका 5G internet चलेगा क्योंकि दोस्तों जिस दोरान भारत के अंदर 3G चलना आता तो और countryों में दोस्तों यहां पर 4G और 5G चलना आता तो दोस्तों इसी को देखते हुए भारत की जो company है उसी से सीख लेकर उन्होंने 5G की तैयारी पहली कर लिती की 4G के लिए और 5G के लिए अलग से sim card नहीं लाना पड़ेगा तो दोस्तों जो यह आपकी 4G sim card है उसको convert करने की आफसकता नहीं पड़ेगी उसी के अंदर आपका 5G internet चलेगा और 5G internet दोस्तों कब चलेगा जब आपके पास 5G mobile उप्लप दोगा तो दोस्तों आप समझगे होगे कि आपको एटल की 4G sim card को 5G में convert करने की आफसकता नहीं पड़ेगी बस खाली जदी आपके पास एटल का जीओ का या वी आई कंपनी का sim card है 4G और आपको बस 5G internet चलाना है तो market में जाइए 5G mobile purchase कीजिए sim card डालिए और जैसी 5G launch होगा आपकी sim card में 5G 100% चलना लगएगा क्योंकि दोस्तों यहाँ पर सुत्रों के अनुसार जो जानकारी मिली है जो बड़े बड़े यूट्यूवर हैं वो जानकारी दे रहे हैं सब यहीं दे रहे हैं कि market के अंदर कोई नया sim card नहीं आया इसी sim card में आपका 5G internet चलेगा जो आपकी 4G की sim card होगी तो दोस्तों आपको आज की जानकारी कैसी लगी है सभी के लिए good news है आपको sim card convert नहीं करना पड़ेगा जो आपके mobile number आपके save sim में वो आपके sim में ही रहेंगे बस खाली आपको mobile phone change कर लेना है और आप 5G internet आसानी से चला सकते हैं आने वाले कुछी दिनों के अंदर अंदर अज़ कर दो